नमस्कार आप देख रहे हैं टेक्निकल ग्रीवाप मैं हूँ ग्रीवाप और सौगत है आपका हमारे चैनल पर अगर आप अभी एक न्यू क्रियेटर हैं तो यूट्यूब को लेकर आपके मन में बहुत सारे सवाल आते होंगे एंड आपको ये तो पता ही होगा कि बिना चैनल मोनेटाइज हुए आप यूट्यूब से इंकम नहीं कर सकते हैं मतलब अगर आप यूट्यूब से इंकम करना चाहते हैं तो उसके लिए आपके चैनल का मोनेटाइज होना जरूरी है एंड चैनल मोनेटाइज होने के लिए आपके चैनल पर 1000 सुब्सक्राइबर्स और आपके विडियो पर 4000 घंटे का वाज टाइम कम्प्लीट होना चाहिए और ये सारी कंडिसन्स आपको एक साल में पुरे करने होते हैं तब जाके आपका चैनल मोनेटाइज होगा बट आपके मन में एक सवाल ये भी आता होगा कि अगर हमारे चैनल पर एक साल में 1000 सुब्सक्राइबर्स और 4000 घंटे का वाज टाइम कम्प्लीट नहीं हुआ तो क्या होगा आज के इस विडियो में हम इसी के बारे में जानेंगे आपका चैनल जब मोनेटाइज होने के लिए आप भेजते हैं तो सबसे पहले यूट्यूब आपके चैनल का रिवियू करता है और उसके बाद ही आपका चैनल मोनेटाइज होता है लेकिन जब आप YouTube को अपना चैनल रिविव करने के लिए भेजते हैं तो आपके चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर्स और 4000 घंटे का वाज़ टाइम एक साल के अंदर कम्प्लीट होना चाहिए तो मान लीजिए कि आपको चैनल बनाय हुए एक साल कम्प्लीट हो गए हैं बट अभी तक आपके चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर्स और 4000 घंटे का वाज़ टाइम कम्प्लीट नहीं हुआ है या फिर आपने सब्सक्राइबर्स तो कम्प्लीट कर लिया बट वाज़ टाइम अभी भी कम्प्लीट नहीं हुआ है तो एसे में कुछ लोग सोचते हैं कि अब हमें एक साल वेट और करना पड़ेगा अगर आप यहीं सोचते हैं कि आपको एक साल और वेट करना पड़ेगा तो यह बिल्कुल गलत है आपने चैनल कब बनाया इससे कोई मतलब नहीं अगर मतलब है तो लाश्ट के एक साल से है इससे कोई मतलब नहीं है कि आपने एक जनवरी 2021 को अपना चैनल क्रियेट किया था तो वन जनवरी 2022 को आपको चैनल क्रियेट की हुए एक साल कंप्लीट हो जाएंगे तो अगर माल लीजे कि आप तक तक 1000 सब्सक्राइबर्स और 4000 घंटे का वाश्टाइम कंप्लीट नहीं कर पाए और आपने मार्च 2022 में 1000 सब्सक्राइबर्स और 4000 घंटे का वाश्टाइम कंप्लीट किया तो YouTube को इससे कोई मतलब नहीं है कि आपने 1 जनवरी 2021 को अपने चैनल क्रियेट किया था क्योंकि YouTube आपके लास्ट एक साल को देखेगा मतलब YouTube आपके चैनल की अक्टिविटी एक मार्च 2021 से मानेगा इसी तरह जब आपके चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर्स और 4000 घंटे का वार्च टाइम कंप्लीट हो जाएगा तो उस डेट से लेकर उसके एक साल पीछे तक YouTube देखेगा और फिर इसके हिसाब से आपके YouTube चैनल का मोनेटाइजेसन इनेबल होगा आई होप कि इसके बारे में आप सब कुछ बिल्कुल अच्छे से समझ गए होंगे बट अगर फिर भी इस टॉपिक से रिलेटेट कोई भी कुश्चन अभी भी आपके माइंड में है तो आप कमेंट करके पोच सकते हैं आई होप कि वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और सेयर करिए और अगर चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ अब्ड़के ले मस्कार